समाजवादी पार्टी में उपेक्षा की बात कहकर राश्च्रिय महासचिफ के पच से इस्तिफा देने वाले स्वामी प्रसाद मौर्य नई पार्टी का गठन करेंगे। इसके लिए उन्होंने नई पार्टी का नाम वज़ंडा लॉंच कर दिया है। वह 22 फरवरी को दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में रैली को संबोधित करेंगे। नई पार्टी का नाम राश्च्रिय शोषित समाज पार्टी होगा। इसके जंडे में नीला, लाल और हरा रंग होगा। स्वामी प्रसाद मौर्य ने बीते दिनों सपा में उपेक्षा किये जाने का आरोप लगाते हुए पार्टी के राश्च्रिय महासचिफ के पच से इस्तिफा दे दिया था। उन्होंने अखिलेश यादव को लिखे गए अपने पत्र में कहा था कि डॉक्तर भीमराव आमबेड कर और डॉक्तर राम नोहर लोहिया समेथ सामाजिक न्याय के पक्षधर महापुरुषों ने 85 बनाम 15 का नारा दिया था। लेकिन समाजवादी पार्टी इस नारे को लगाता निश्प्रभावी कर रही है। अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर ये लाइकन को लाइकन कर दो हमारे आंवे ये वीडियो ये वीडियो देकन करें।